हे हाय, जितने भी पेरेंट्स और बच्चे नए हैं इस चैनल पे, तो पहले इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और इस बेल आइकन को दबा दीजिए। नाउ आप अपने लेसन को एंजॉय कर सकते हैं।
Hello dear students of class 3, welcome back to another chapter, Unit 10, The Scholar's Mother Tongue. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। आप सभी ने YouTube पे akbar birbal की काफ़ी स्टोरीज सुनी होगी, इसी में से ये एक स्टोरी है। तो आइए चलिए शुरुआत करते हैं। सो, ये स्टोरी का नाम है बच्चों the scholars mother tongue. Activity 1 के अंदर है, आप पिक्चर्स देख सकते हैं यहाँ पर। सो, जैसे यहाँ पर पहले ही पैराग्राफ में लिखा है, a learned pandit once visited the court of Akbar. He told the king and his courtiers that he had mastery over many different languages. क्या बात है, एक पंडित आया, ये रहा, क्या बोलता है अकबर के दरबार में आके? वो किंग को बोलता है और उसके कॉर्टियर्स को बोलता है। कॉर्टियर्स का मतलब है बच्चों किंग और क्वीन का एडवाइजर। यहाँ पर बहुत सारे ये जो बैठे हुए, क्या बोलता है, मुझे तो बहुत सारी भाषाएँ लैंग्वेजेस आती है, मैं बहुत सारी लैंग्वेजेस का मास्टर हूं, मतलब बहुत सारी लैंग्वेजेस मुझे आती है। The pandit could speak many languages fluently. Fluently बच्चों मतलब इजीली एंड एक्यूरेटली, बिना खचकाए कंटिन्यूसली बोलना अच्छे से। सो, पंडित बोलता है कि मैं काफ़ी सारी लैंग्वेजेस बिना अटके बोल सकता हूँ। He was so fluent that no one could find out what his mother tongue was. अरे बोलो <laughs> वो तो इतना फ्लुएंट था कि उसकी कोई मदर टंग कौन सी है, मतलब मातृभाषा कौन सी है, वो कोई पकड़ भी नहीं सकता। ऐसा उसने चैलेंज किया। He challenged everybody at the court to name his mother tongue. लो पंडित ने तो चैलेंज भी कर दिया, अगर कोई पहचान के दिखाए कि मेरी मदर टंग कौन सी है तो मैं शर्त लगाता हूं। When everyone failed, the challenge was taken up by Birbal. Yes, ये हुई एंट्री हमारे बीरबल की। बीरबल भाई साहब ने ले लिया, अरे रुक रुक भाई पंडित रुक, होशियारी ना मार, रुक, मैं तेरे को दिखाता हूं, ये तेरी चैलेंज को मैं ही जीतूंगा, तेरी मदर टंग तो पता करके रहूंगा। So one night Birbal went quietly to the pandit's room. पंडित जहां सोता है, या हमारे बीरबल वहां पहुंच गए जब वो सो रहा था। ही विस्पर्ड, बच्चों यहां पर क्वाइटली, क्वाइटली का मतलब पहले समझ लीजिए, साइलेंटली चला गया कौन, बीरबल। और दूसरा मतलब है विस्पर्ड, विस्पर्ड का मतलब है स्पीक वेरी सॉफ्टली। वो एकदम धीरे बोलता था ऐसे, हे, आवाज नहीं करना। He whispered into the pandit's ear, उसने पंडित की कान में कुछ कहा, and tickled it with a feather. Tickle का मतलब है यूं गुदगुदी करना। सो उसने, आप देख सकते हैं ये पिक्चर के अंदर, कानों में थोड़ी सी गुदगुदी कर दी। The pandit half awake, मतलब वो बोलते हैं ना, वो बेचारा बहुत घोर निंद्रा में था और थोड़ी उसकी नींद खुल गई। उसी समय he cried out suddenly and shouted out words in his mother tongue. <laughs> लो पकड़ा गया।
सडनली का मतलब है क्विकली, जोर से चिल्लाया और ओई माँ ऐसा नहीं करते, मतलब कोई भी ऐसा वर्ड बोलते हैं वो उसने अपनी मातृभाषा में बोल दिया। Birbal came to the court next day and told everyone that the pandit's mother tongue was Telugu. लो तेलुगु ये वाली भाषा। सो बीरबल ने पकड़ लिया पंडित जी को। दूसरे दिन दरबार में आके बोलता है कि भाई पंडित की जो भाषा है वो तेलुगु है, मैंने उसको पकड़ लिया है। The pandit was surprised and accepted the truth. Surprise का मतलब है शॉक्ड। पंडित बोलता है अरे यार तूने कैसे पता कर लिया, कुछ तो किया है तूने। King Akbar then asked Birbal how did you find the truth. King ने अकबर को पूछा अरे भाई बताओ ना यार, देखो ये फोटो में कैसे पूछ रहा है, बताना बताना कैसे ढूंढा तूने कि पंडित की लैंग्वेज कौन सी है। बीरबल आंसर्ड, आंसर का मतलब है जवाब देना। सो बीरबल ने जवाब दिया, in times of difficulty a person speaks only in his mother tongue. बिल्कुल सही कहा, जब कोई मुश्किल में होता है तो वो सिर्फ अपनी मातृभाषा में ही बोलता है। He also told the king how he had gone to the pandit's room at night to find out the truth. <laughs> देखा बच्चों कितना चतुर है हमारा ये बीरबल। उसने बता दिया किंग को कि मैं रात को गया था उसके घर और ऐसे परेशान किया तो वो घबरा के उठ गया और तेलुगु में बोलने लगा। सो मैंने उसकी भाषा पकड़ ली। सो ये थी हमारी स्टोरी akbar birbal की और ये पंडित जी की। कैसी लगी आपको? अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिए वीडियो को। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्टिविटी 2 करेंगे बच्चों हम, जहां पर हमें मैच करना है वर्ड्स को कॉलम ए और उसके कॉलम बी के साथ। यहां पर वर्ड्स हैं सिनोनिम्स। बच्चों सिनोनिम्स का मतलब सिमिलर मीनिंग्स वाले वर्ड्स। सो यहां पर पहला वर्ड कौन सा है हमारा? लर्न। लर्न का सिमिलर वर्ड कौन सा है यहाँ पर? नॉलेज। नॉलेज और लर्न का मतलब सिमिलर ही होता है। सेकेंड जो हमारा वर्ड है वो है मास्टरी। मास्टरी का मतलब होता है कमांड, किसी पे कमांड आ जाना, मतलब काफी सारी मास्टरी आ जाना, सेम मतलब। तीसरा है क्वाइटली, चुपके से। सो ये रहा साइलेंटली। नेक्स्ट है शाउटेड बच्चों, तो क्या आएगा? क्राइड। चलिए जवाब दीजिए अब, सरप्राइज के लिए क्या आएगा? अमेज्ड। एंड लास्ट है आंसर्ड। वो तो आप सबको पता ही है कि एक ही ऑप्शन बचे है, रिप्लाई देना। चलो आगे बढ़ते हैं एक्टिविटी 3 की तरफ, जहां ट्रू और फॉल्स लिखना है हमें। आइए चलिए बात करते हैं पहली वाली सेंटेंस की। The scholar came to Akbar's court. सही है? हाँ, ये स्टेटमेंट सही है। नंबर 2, the scholar was fluent in one language. False, वो तो काफी सारी लैंग्वेज में फ्लुएंट था, गलत है ये मतलब। The challenge was taken up by Akbar, बिल्कुल गलत, अकबर ने थोड़ी, बीरबल ने चैलेंज एक्सेप्ट किया था। नंबर 4, Birbal met the pandit in the evening. Evening में मिला, भाई ऐसा कोई चीज मेंशन नहीं करी है स्टोरी में।
तो नॉट मेंशन लिखना। Birbal tickle the pandit with a peacock feather, not mention. Actually यहाँ पर फेदर लिखा है, पीकॉक फेदर नहीं लिखा है। सो, दो आंसर हो सकते हैं। कोई कोई टीचर आपको बोल सकता है यस ट्रू है, क्योंकि पिक्चर में पीकॉक का फेदर दिख रहा है, that's why. Number six, the pandit's mother tongue was Telugu. Yes, pandit की मदर टंग तेलुगु थी। Activity four, read the poem. Poem को रीड करो। चलिए बच्चों, थ्री स्टेंजा से मैं रीड करता हूँ आपको और विजुलाइज भी करवाता हूँ बहुत ही अच्छी तरीके से। लिटिल प्रिटी फ्लावर्स, बेचारे छोटे छोटे यू फ्लावर्स इतने मस्त हैं। लिटिल बिजी बीज, बीज मतलब ये उड़ती हुई बिजी मधुमक्खियां। लिटिल टाइनी बेबीज, ये छोटे से नन्हे से बच्चे। All the little things makes us happy, ये तो बिल्कुल सही है। कोई भी छोटी चीज़ हो देखना तुम्हारे घर में आपको बहुत हैप्पी करेगा, जैसा कोई छोटा बच्चा हो, घर में छोटा सा डॉगी हो, है ना। चलिए सेकेंड स्टेंजा के ऊपर, लिटिल ड्रॉप्स ऑफ वाटर, ये पानी की छोटी छोटी बूंदे। लिटिल ग्रेन्स ऑफ सैंड, ये रेत की छोटे छोटे grains, little grains of sand make the mighty oceans, ये बड़ा सा ocean. And the beautiful land, और ये खूबसूरत जमीन, ये हमें क्या करती है, हैप्पी, खुश खुशहाल कर देती है। ये चीज़ आपको देखना पसंद है ना बच्चों, मुझे भी बहुत पसंद है। Number three, little hugs and kisses, हम किसी को हग या किस करते हैं हमको बहुत अच्छा लगता है।
नेक्स्ट है लिटिल बिट ऑफ लव।
माँ का प्यार, किसी का भी प्यार हमको काफ़ी अच्छा महसूस करवाता है। Will go around the world till we have enough, जब तक हम गोल गोल पूरे वर्ल्ड में घूम घूम करते हैं, क्यों? क्योंकि जब तक हमारे पास इनफ चीज़ें ना हो जाए, क्योंकि यही सारी चीज़ें तो हमें हैप्पी करती हैं। सही कहा ना? कैसी लगी पोएम? मस्त। सो दो तीन बार और पढ़ लेना भाई। चलो एक्टिविटी फाइव की तरफ। टाइम वेस्ट ना करते हुए यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम एडजेक्टिव्स, ये ग्रामर टॉपिक है, एडजेक्टिव्स है कॉलम ए में और नाउन्स है कॉलम बी में, उसके साथ मैच करेंगे। पोएम में क्या कहा है, प्रिटी कौन है, फ्लावर्स हैं, माइटी कौन है, ओशियन है, बराबर है। अभी बताओ टाइनी कौन है बच्चों, टाइनी क्या, बेबीज है, ऐसा पोएम में लिखा है। फिर लिटिल कौन है, लिटिल हग्स है, और लास्ट में जो बचा है वो है ब्यूटीफुल लैंड। होप आपकी ये एक्सरसाइज हो गई होगी और आपको समझ में भी आ गया होगा। चलो तो फिर एक्टिविटी सिक्स की तरफ, यहाँ पर भी मैच करना है, लेकिन राइमिंग वर्ड्स। राइमिंग मतलब कैसे, जैसे कि येल बेल हेयर वेयर, है ना। जैसे यहाँ पर है यल तो क्या आएगा, bell, yell bell, bed red, बराबर bed red, done. Cake take, ये तो ऑलरेडी है। शूज लूज, यस बच्चों बोलते रहना मेरे साथ साथ। पटेटो टमेटो, नेक्स्ट मिल गया रूम ब्रूम, नेक्स्ट है मोप टॉप, नेक्स्ट है मून स्पून और लास्ट है बेस्ट टेस्ट। सबके पीछे का अगर वर्ड आप देखोगे तो सिमिलर आ रहा है। Yell bell, bed red, cake take, shoes loose, potato tomato, room broom, mop top, moon spoon and best taste. इसी को कहते हैं राइमिंग वाले वर्ड्स, ज्यादातर पोएम में यूज होते हैं। चलो एक्टिविटी 7 की तरफ। The following are sentences related to some actions. Okay, कुछ एक्शंस के रिलेटेड सेंटेंसेस है। Read the sentences and tick mark which are related to bravery. अगर आपको सेंटेंस पढ़ने से लगता है कि ये ब्रेवरी के बारे में है, मतलब बहादुरी के बारे में, तो टिक लगा दो, ठीक है। जैसे पहला वाला सेंटेंस क्या लिखा है, an elephant fights with lion to save a deer है। तो यार ब्रेवरी, बहादुरी वाली बात है, तो टिक कर दो भाई, क्योंकि एलिफेंट डियर को लायन से बचाता है, तो ये बचाने वाला काम तो बहादुरी का हुआ ना। A soldier fights for the country and dies, मर जाता है, हमारे लिए लड़ता है, तो ये भी एक ब्रेवरी वाली बात है। Number 3, a child fights with his friend. Law, ये कोई ब्रेवरी वाली बात नहीं है भाई। दो फ्रेंड्स आपस में झगड़न झगड़ी फाइटम बाजी करे डिशुम डिशुम, तो उसे क्या ब्रेवरी वाली बात कहेंगे, बहादुरी वाले, ऐसा कुछ नहीं होता। You meet with an accident and start quarrelling, तुम्हारा किसी एक्सीडेंट हुआ और तुमने उससे झगड़ा चालू कर दिया, ब्रेवरी वाली बात नहीं है। A person jumped into the river to save somebody's life, yes, किसी की जान बचाना ब्रेवरी वाली बात है। कौन सी तीन बात ब्रेवरी वाली है? एलिफेंट फाइट्स वाली, सोल्जर वाली, और तीसरी है person jump into the river. बच्चों हो गई होगी आपकी ये भी एक्टिविटी। चलो आगे बढ़ते हैं एक्टिविटी 8 की तरफ। क्या कहा है यहां पर? Following are some sentences describing the real story. 12 साल की लड़की की एक रियल स्टोरी है, उसका नाम है मित्तल पाटड़िया, वो अहमदाबाद से है। वो बहुत ही ब्रेव गर्ल है बच्चों, उसने एक अच्छा काम किया था, देखते हैं क्या किया था। उसको गीता चोपड़ा ब्रेवरी अवार्ड मिला था 2012 में। बट द सेंटेंसेस यहाँ पर जो अरेंज किए हैं वो प्रॉपर स्टोरी के हिसाब से नहीं है, तो चलो उसको अरेंज करना है हमें। सबसे पहले क्या आएगा इस 1 टू 9 में से? सबसे पहले 9 नंबर वाला आएगा यहाँ पर। On November 3, 2010, Mittal open the door when the bell rang. किसी ने बेल बजाया और मित्तल ने दरवाजा खोला, छोटी सी लड़की है। दूसरा सेंटेंस आएगा 8 नंबर वाला, she saw a driver she knew and two other man. उसने एक ड्राइवर को देखा जिससे वो जानती है और दो उसके साथ आदमी थे। तीसरा वाला आएगा फिफ्थ नंबर का sentence, They asked for water, उन्होंने पानी मांगा। सो मित्तल पानी लेने के लिए चली गई, ठीक है। तो सिक्स नंबर वाला जो सेंटेंस है वो फोर्थ नंबर पे आएगा। नेक्स्ट फाइव नंबर पे कौन सा आएगा? The man shut the door and attacked her. Man ने क्या कर दिया, वो पानी लेने गई, उसने दरवाजा बंद करके उसके ऊपर अटैक कर दिया। फिर क्या आएगा? She caught one of the man by his hair and shouted. उसने एक के बाल पकड़ लिया और चिल्लाने लगी मदद के लिए। आगे आएगा द नेबर्स रश्ड इन, मतलब बाजू वाले लोगों ने सुना तो वो फटाक से दौड़ते दौड़ते कहां पर आ गए, घर के अंदर आ गए। आगे क्या हुआ? द थीव्स वर कॉट, मतलब कि चोर पकड़े गए। और लास्ट में क्या हुआ? She won the Geeta Chopra bravery award in 2012। बच्चों उसको गीता चोपड़ा का ब्रेवरी अवार्ड मिला। अच्छा काम किया ना उसने, बहादुरी दिखाई ना, ब्रेवरी, तो फिर ब्रेवरी अवार्ड तो मिलना चाहिए ना लड़की को, डिजर्व करती है ये लड़को। आप भी कुछ ऐसा करना। चलिए एक्टिविटी नाइन की तरफ। Who is afraid of what, कौन किससे डरता है? Following are the steps to play the game. अरे वाह बच्चों, आपकी फेवरेट चीज गेम, चलो चलो खेलते हैं। क्लास को दो ग्रुप में डिवाइड कर लीजिए, हर एक ग्रुप को 10-10 मिनट दीजिए कि आप लोग डिस्कस करो कि आपको किससे डर लगता है, ठीक है। आपके ग्रुप को लिस्ट बनाना है कि कौन से बच्चे को किससे डर लगता है, पेपर में लिख देना है। ईच ग्रुप क्या करेगा, पूरे ग्रुप में से किसी भी एक लड़का या लड़की को खड़ा करेगा बोलने के लिए। दोनों के दोनों जो बोलने वाले बच्चे हैं दोनों ग्रुप से, वो सामने आ जाए स्टेज पे या फिर मतलब बच्चों के सामने आ जाए। वन बाय वन वो लोग क्या करेंगे, उनको एक मिनट दिया जाएगा बोलने के लिए फटाफट से। ऐसा बोलना है, I am afraid of fire, I am afraid of lizard, I am afraid of my father, I am afraid of my dogs. ऐसे बोलते जाना है जितने भी आपने लिस्ट बनाए हैं, ठीक है। जो भी एक मिनट में ज्यादा सेंटेंसेस बोलेगा वो होगा ग्रुप का विनर। मजेदार गेम है बच्चों, खेलते जाओ, सीखते जाओ और खूब सारा मजा करते जाओ, जरा सा भी टेंशन लेने की बात नहीं है। टेन आज की चैप्टर की लास्ट एक्टिविटी है, sing the following song with your classmate. बच्चों मुझे गाना नहीं आता है, बट मैंने आपके लिए एक वीडियो YouTube से ढूंढ के रखी है। इस लड़की बहुत ब्यूटीफुल गाती है, सो उस लड़की का ये वाला जो पोएम आप सुनिएगा और उसके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये रही आपकी video.
So let's sing a song of hope. If you like my video, please like and subscribe. We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We walk hand in hand, we walk hand in hand, we walk Hand in hand someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We shall live in peace, we shall live in peace, we shall live in peace someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We are not afraid, we are not afraid, we are not afraid today. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. The whole world around, the whole world around, the whole world around someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We shall overcome. Thank you. Subscribe my channel for more educational videos and learning tips. Thank you. See you again. Bye bye everybody.
बच्चों कैसी लगी आपको वीडियो? मस्त है ना ये लड़की, प्लीज उसको सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक्टिविटी 10B, enjoy reading the poem. क्या लिखा है? Boats sail on the rivers, बिल्कुल सही, and ships sail on the seas, but clouds that sail across the sky are prettier than this. <laughs> मतलब पोएट को बोट्स एंड शिप्स से ज्यादा क्लाउड्स अच्छे लगते हैं जो हवा में उड़ते हैं। सेकंड स्टेंजा में क्या बात करी है? There are bridges on the river. क्या है बच्चों? Bridges, bridge, as pretty as you please, but the bow that bridge is heaven. और दूसरा जो एक ब्रिज है वो हेवन को जाता है, and builds a road from earth to sky is prettier than this. जो एक ब्रिज है, पोएट एक बच्चे की तरह देखते हैं कि जो ब्रिज है वो नदी के ऊपर जाता है, बट ये जो रेनबो वाला ब्रिज है ये कितना ब्यूटीफुल लगता है, जो जमीन से आसमान में हेवन की तरफ रास्ता बना लेता है। सो, हमने रीड कर लिया है पोएम को और यहाँ पर चैप्टर हो रहा है फिनिश। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो मैं आपको गुड बाय कहना चाहूँगा। और हाँ, लाइक कर देना, share and subscribe to our YouTube channel, और बाकी सारे बच्चों को शेयर करते रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.